नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने आदित्य एल वन की सफल लॉन्चिंग पर इसरो को दी बधाई। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शनिवार को देश के महत्वाकांक्षी सूर्य मिशन आदित्य एल वन के सफल प्रक्षेपण के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के वैज्ञानिकों को बधाई दी है। बता दें, तेईस घंटे चालीस मिनट की उल्टी गिनती जैसे ही समाप्त हुई, चौवालीस पॉइंट चार मीटर लंबा ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान चेन्नई से लगभग 135 किलोमीटर दूर श्रीहरिकोटा स्थित अंतरिक्ष केंद्र से पूर्वाह्न ग्यारह बजकर पचास मिनट पर निर्धारित समय पर शानदार ढंग से आसमान की तरफ रवाना हुआ। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर पोस्ट कर कहा, चंद्रयान तीन की ऐतिहासिक सफलता के बाद इसरो एक बार फिर आदित्य एल वन के साथ सूर्य का अध्ययन करने वाले पहले अंतरिक्ष मिशन के रूप में एक अनोखी यात्रा पर है। प्रक्षेपण पर मेरी हार्दिक बधाई। सूर्य अन्वेषण और अभूतपूर्व खोजों के उज्जवल भविष्य के लिए इसरो को और अधिक सफलता की शुभकामनाएं। सहायक अध्यापकों की पहली आकलन परीक्षा परिणाम जल्द। राज्य में पहली बार आयोजित हुई पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा का परिणाम जल्द ही घोषित होगी। जैक के द्वारा आकलन परीक्षा परिणाम को अंतिम रूप दे दिया जा रहा है। संभावना है कि अगले दस दिनों के भीतर जैक द्वारा इसके परिणाम जारी कर दिए जाएं। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने शनिवार को इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि पारा शिक्षक से सहायक अध्यापक बने शिक्षकों का आकलन परीक्षा लेने में जैक द्वारा पूरी पारदर्शिता बरती जा रही है। तीस जुलाई को परीक्षा आयोजित होने के बाद विद्यार्थियों से न केवल प्रश्नों के उत्तर पर सुझाव मांगे गए, बल्कि उनका ओएमआर सीट को भी वेबसाइट पर जारी कर अपने हल प्रश्न के बारे में जानने के लिए कहा गया। उन्होंने कहा है कि जैक के अधिकारी और कर्मचारी को प्रलोभन देने की कोशिश इस परीक्षा में बैठे सहायक अध्यापकों के द्वारा किया जा रहा था, मगर इसकी जानकारी मिलने के बाद जैक ने कारगर कदम उठाकर पूरी परीक्षा प्रणाली को पारदर्शिता बनाने का काम किया है। ईडी नोटिस से मुश्किलें में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन। ईडी के दो समन के बाद हाजिर नहीं होने के बाद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को ईडी का तीसरा समन आया है। नौ सितंबर को मुख्यमंत्री को ईडी कार्यालय में पेश होना है। ऐसे में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की मुश्किलें बढ़ सकती है। उन्हें इस बार ईडी के समक्ष हाजिर होना होगा। इसे लेकर कानूनविदों ने जानकारी साझा की है। बता दें, जमीन घोटाला मामले में ईडी की तीसरी नोटिस ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के लिए मुश्किलें बढ़ा दी है। ईडी के द्वारा भेजे गए नोटिस में नौ सितंबर को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से पूछताछ होगी। इससे पहले दो बार ईडी Hemant सोरेन को नोटिस भेज चुकी है, जिसमें वे उपस्थित नहीं हुए हैं। ऐसे में तीसरी नोटिस को कानूनी रूप से अंतिम नोटिस माना जा रहा है।
Jharkhand में बिजली संकट, केंद्र सरकार के आदेश पर रोकी विद्युत आपूर्ति। झामुमो। Jharkhand में बिजली संकट बढ़ गया है, इसका ठिकरा झामुमो ने केंद्र सरकार पर फोड़ा है। झामुमो की ओर से कहा गया है कि केंद्र सरकार के आदेश पर Jharkhand में बिजली आपूर्ति को रोका गया है। बता दें, Jharkhand में पिछले दिनों से विद्युत आपूर्ति चरमा गई है। अलग अलग क्षेत्रों में लगातार लोड शेडिंग से जनता परेशान है। ऐसे में राज्य की सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने बिजली संकट का ठिकरा केंद्र की सरकार के ऊपर फोड़ा है। राज्य में प्रदेश कार्यालय में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने प्रेस वार्ता कर कहा है कि पिछले तीन दिनों से राज्य जबरदस्त बिजली संकट से जूझ रहा है, क्योंकि केंद्र के आदेश से एनटीपीसी और पावर ग्रिड ने ओडिशा से मिलने वाली बिजली आपूर्ति को रोक दिया है। मेधावी छात्रों को किया गया सम्मानित, स्पीकर ने कहा सरकारी विद्यालयों को निजी स्कूलों की तरह बनाना होगा। Jharkhand अधिविद्य परिषद के 20 वर्ष पूरे होने के अवसर पर राज्य के टॉपर स्टूडेंट को सम्मानित किया गया। साथ ही इस अवसर पर ऑनलाइन रिपोजिटरी वेरिफिकेशन पोर्टल भी जारी किया गया। बता दें, Jharkhand अधिविद्य परिषद ने शनिवार को अपना बीसवां वर्षगांठ मनाया। इस मौके पर इस साल जैक द्वारा आयोजित परीक्षा में टॉपर विद्यार्थियों को गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल से सम्मानित किया गया। जैक सभागार में आयोजित स्थापना दिवस सह सम्मान समारोह के दौरान Jharkhand अधिविद्य परिषद के परीक्षा फल का ऑनलाइन रिपोजिटरी वेरिफिकेशन पोर्टल जारी किया गया। इस पोर्टल के माध्यम से विद्यार्थियों को घर बैठे ऑनलाइन सर्टिफिकेट प्राप्त करने के अलावे जैक से संबद्धता प्राप्त विद्यालयों तथा इंटर कॉलेज में कक्षा संचालन के लिए तैयारी, नियमावली और आगामी परीक्षा के आयोजन से संबंधित जानकारी ले पाएंगे। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा फरवरी में। Jharkhand में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा अगले साल फरवरी में होगी। वहीं आठवीं की परीक्षा मार्च, नौवीं की जनवरी और ग्यारहवीं की फरवरी में होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षाओं का संभावित कैलेंडर शनिवार को जारी कर दिया है। साथ ही जैक की ओर से जारी सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन अब ऑनलाइन होगा। Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने शनिवार को जैक के स्थापना दिवस सह सम्मान समारोह में इसे जारी किया है। बता दें, परीक्षा की संभावित तिथि की घोषणा करने के साथ ही उसके रजिस्ट्रेशन और आवेदन करने की तिथि भी घोषित की गई है। आठवीं के लिए ऑनलाइन आवेदन नवंबर में भरे जाएंगे। वहीं नौवीं और ग्यारहवीं के आवेदन सितंबर में ही लिए जाएंगे। वहीं दसवीं बारहवीं के आवेदन अक्टूबर में भरे जाएंगे। डेंगू 16 जिलों में फैला, जमशेदपुर में तीन की मौत। राज्य में मच्छरों का आतंक है, खासकर पूर्वी सिंहभूम में स्थिति भयावह होती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार अब तक राज्य के 16 जिलों में जहां डेंगू का प्रसार हो चुका है, वहीं 11 जिलों में जापानीज इंसेफ्लाइटिस एवं 19 जिलों में चिकुनगुनिया के मरीज मिले हैं। सबसे चिंताजनक यह है कि Ranchi में जहां जापानीज इंसेफ्लाइटिस के एक मरीज की मौत हो चुकी है, वहीं जमशेदपुर में डेंगू से तीन मरीजों की भी मौत हो गई है।
राज्य वीबीडी कोषांग के अनुसार जुलाई तक राज्य के उन्नीस जिलों में चिकनगुनिया के 131 मरीज मिले हैं। मंत्री रामेश्वर उरांव चार को करेंगे जन सुनवाई। कांग्रेस भवन में चार सितंबर को मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव जन सुनवाई करेंगे। वे वित्त सह खाद्य आपूर्ति मामलों की जन सुनवाई करेंगे। वे जनता की समस्याएँ सुनेंगे और उसके समाधान का प्रयास भी करेंगे। उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे अपनी समस्याओं को लेकर आवेदन के साथ जन सुनवाई में शामिल हो। इधर सिलेंडरों के दामों में दो सौ रुपये की कटौती को कांग्रेस ने चुनावी लॉलीपॉप करार दिया है। इसके खिलाफ रविवार को सभी जिला में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा। Ranchi में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर संवाददाता सम्मेलन करेंगे। Jharkhand की रहस्यमयी गुफा आज तक कोई नहीं नाप सका लंबाई। Jharkhand में कई ऐसी रहस्यमयी जगह है जिसके राज आज भी अनसुलझे हैं। आज हम आपको एक ऐसी रहस्यमयी गुफा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नाम है बाघलता की गुफा। बता दें, बाघलता की गुफा धार्मिक लिहाज से बहुत खास है। मान्यता है कि इस गुफा में देवी देवताओं का निवास स्थान है। यह गुफा प्राचीन काल से ही आस्था का केंद्र है। सिमडेगा जिला मुख्यालय के सदर प्रखंड से महज चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित गरजा पंचायत के बाघलता जंगल में यह विशाल गुफा है, जिसके रहस्य आज भी अनसुलझे हैं। इसकी पूरी लंबाई आज तक कोई नहीं नाप सका है। Jharkhand के सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए अब बनवा सकते हैं अपनी पसंद का खाना। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के साथ अब आप अपना जन्मदिन, सालगिरह व अन्य विशेष आयोजन विशेष तरीके से मना सकते हैं। आप विशेष अवसर पर स्कूल में जाकर बच्चों को दोपहर में मध्याह्न भोजन की जगह अपनी पसंद का विशेष भोजन करा सकते हैं। इस विशेष भोजन का नाम तिथि भोजन दिया गया है। बता दें, अभी प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के तहत सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं कक्षा तक के बच्चों को स्कूल की तरफ से निःशुल्क मध्याह्न भोजन दिया जाता है। Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने इस संबंध में सभी जिलों को निर्देश जारी करते हुए कहा है कि तिथि भोजन जिस दिन बच्चों को भोजन कराएंगे के आयोजन के लिए लोगों को जागरूक किया जाए तथा विशेष अवसर पर विद्यालयों में ही जाकर भोजन कराएं। झामुमो की बेबी देवी ने जनता से मांगा आशीर्वाद। जैसे जैसे डुमरी विधानसभा उपचुनाव की तारीख करीब आ रही है, दोनों गठबंधन का प्रसार अभियान तेज होता जा रहा है। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस की ओर से भारतीय जनता पार्टी और आजसू के नेता धुआंधार प्रचार कर रहे हैं, तो आईएनडीआईए की ओर से Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनकी कैबिनेट के सदस्यों के साथ साथ कांग्रेस के नेता भी जोरदार प्रचार अभियान चला रहे हैं। बता दें, Jharkhand के दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी और Jharkhand मुक्ति मोर्चा की नेता बेबी देवी जो आईएनडीआईए की डुमरी उपचुनाव में संयुक्त उम्मीदवार हैं, ने शनिवार को अपने विधानसभा क्षेत्र के कई इलाकों का दौरा किया। उन्होंने जनता से चुनाव में अपने लिए आशीर्वाद मांगा। साथ ही वोटर्स को आश्वस्त किया है कि जगरनाथ महतो ने डुमरी विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए जो सपना देखे थे, उन अधूरे सपनों को अब वह पूरा करेंगी। अर्जुन मुंडा ने हेमंत सरकार पर बोला हमला, कहा भ्रष्टाचार चरम पर। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने मौजूदा राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार के कार्यकाल में भ्रष्टाचार चरम पर है, इससे राज्य की छवि खराब हुई है। भाजपा एक बार फिर से राज्य का नेतृत्व कर हालात सुधारेगी। ये बातें उन्होंने डुमरी उपचुनाव के प्रचार में जाने से पूर्व विधायक आवास में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कही है। धन्यवाद।